काम किया। ऐसा कोई बचा नहीं जिसको इस गठबंधन ने ठगा नहीं। और ये श्रीमान arvind kejriwal जी उनके नए सहयोगी हैं, जिन्होंने कोई ऐसा क्षेत्र छोड़ा नहीं जिसमें उन्होंने ठगा ना हो।
उनको तो आप लेना चाह रहे हैं।
हर क्षेत्र में जाके भ्रष्टाचार, अराजकता, अपराध, ये आम आदमी पार्टी में आपको रोज मिलेगा।
arvind kejriwal तो कह रहे हैं उनको आप अपनी पार्टी में शामिल कराना चाह रहे थे।
देखिए, कुछ लोग हसीन सपने देखते हैं, कुछ लोग हसीन सपने देखते हैं और जो मेन विषय है, मूल विषय है, उससे ध्यान भटकाने का प्रयास करते हैं। arvind kejriwal जी को भ्रष्टाचार के मामले में ईडी ने छह बार समन कर दिया, पांच या छह बार कर दिया, अब तो गिनती खत्म होनी शुरू हो गई।
जी।
वो व्यक्ति जो कभी कहता था 2014 से पहले 2012-13 तक कि कांग्रेस भ्रष्ट पार्टी है, इसको सत्ता में नहीं रहना चाहिए। फिर राजनीति में आने से पहले उन्होंने अपनी बेटियों की कसम खाई थी कि मैं राजनीति में नहीं आऊंगा, आए। फिर कहा था मैं बड़ा बंगला नहीं लूंगा तो शीश महल उन्होंने बनाया, मैं बड़ी गाड़ी नहीं लूंगा तो सबसे बड़ी गाड़ी उन्होंने ली। कहा था मैं सिक्योरिटी नहीं लूंगा तो दो-दो राज्यों की सिक्योरिटी ली। एक ऐसा मुझे कोई बयान arvind kejriwal का बताइए जो सच्चा हो, तो आपके चैनल पे मैं कहूंगा हां arvind kejriwal सच्चे हैं। झूठ पे झूठ बोलने का काम जिस व्यक्ति ने किया, जिसने हर किसी को ठगने का काम किया, ऐसी क्या मजबूरी है कि वो क्यों ईडी का सामना नहीं करते हैं, क्यों जवाब नहीं देते? वो सर्टिफिकेट देते थे मनीष सिसोदिया को ईमानदार है, देते थे कि नहीं देते थे?
जी।
कहां है आजकल वो मनीष सिसोदिया, कहां है? जेल में है।
जेल में।
sanjay singh को ईमानदारी का सर्टिफिकेट देते थे, कहां है आजकल? जेल में है। अमानतुल्लाह को सर्टिफिकेट देते थे, कहां है वो आज? जेल में है। फिर जैन साहब का नाम क्या है? सत्येंद्र जैन, हेल्थ मिनिस्टर का।
सत्येंद्र जैन।
अब वो डेढ़ साल दिल्ली का स्वास्थ्य मंत्री जेल में रहा और उनका जो मॉडल अपना कहते थे उसमें क्या है, फर्जी। एक एक फोन नंबर पर कितने लोगों के नाम लिखे हैं कि उनका इलाज मोहल्ला क्लिनिक में हो, कितने हजार करोड़ का घोटाला वहां पर हुआ। कोई ऐसा क्षेत्र छोड़ा नहीं जहां पे घोटाला ना हुआ। इसलिए इन लोगों से आज लोग दुखी हो चुके हैं। वो तुलना करके देखते हैं कि एक तरफ नरेंद्र मोदी की सरकार जो 10 वर्षों में कोई एक रुपए का आरोप नहीं लगाया है, दूसरी ओर ऐसे 10 लोग इकट्ठे हुए हैं जो ऊपर से नीचे तक भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं।
नहीं, लेकिन अनुराग जी फिर आप लड़ेंगे किससे? या तो कोई जेल में है या बेल पर है। लालू जी से पूछताछ, तेजस्वी से पूछताछ, हेमंत सोरेन वो अंदर गिरफ्तार, केजरीवाल को छह समन, तो अपोजिशन में किससे लड़ेंगे? सारे या तो जेल में है या बेल पर है।
चलिए मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, चलो मैं आपके ऑडियंस से पूछ लेता हूं, क्या भ्रष्टाचार के खिलाफ देश में कार्रवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्या नेताओं को जांच में भाग नहीं लेना चाहिए?
अगर जांच में भाग, नेता तो कोई कानून से ऊपर नहीं है ना, कोई मुख्यमंत्री बन गया। कितनों को, जयललिता जी हो, लालू जी हो, ऐसे कई मुख्यमंत्री हैं जिनको जेल जाना पड़ा और इसी देश ने सजा भी सुनाई, न्यायपालिका ने अपना काम किया। कम से कम हम इन जांच एजेंसियों को अपना काम करने दें और पेश हो, दूध का दूध पानी का पानी हो। अगर ये ऐसे ही नौटंकी करेंगे तो अब इनकी पोल खुल चुकी है। ये एक स्कूल दिखाते हैं और उसका 500 जगह इश्तिहार छपवाते हैं। अब वो मॉडल नहीं चलेगा साहब। आजकल सबको पता चल गया क्या हो रहा है। इनका एक स्कूल बना 10 साल में, नरेंद्र मोदी जी ने 14,500 करोड़ रुपया खर्च करके हजारों स्कूल पीएम श्री के खोल दिए। ये अंतर है साइज एंड स्केल का और काम करने का।
नहीं तो आपको नहीं लगता जो इंडी अभी टूटा हुआ है वो इन आरोपों की वजह से, करप्शन की वजह से फिर से जुड़ सकता है? ये फेविकोल का काम करेगा, सारे एक साथ फिर से आ रहे हैं,
ये करेगा नहीं, ये गठबंधन बना इसी आधार पर था कि कौन-कौन करप्ट है इस गठबंधन पे आ जाओ, कौन-कौन करप्ट है इस गठबंधन में आ जाओ।
कर रहा है।
आप ऊपर से लेके नीचे तक जाओगे सब एक के बाद दूसरे भ्रष्टाचारी नजर आएंगे। तो हम क्या करें?
नहीं, मल्लिकार्जुन खड़गे कहते हैं कि जहां BJP कमजोर होती है जिस स्टेट में, वहां ईडी मजबूत हो जाती है। विपक्ष मिटाओ सेल बना दिया आप लोगों ने।
अच्छा चलिए, भूपेश बघेल जी ने कोयला घोटाला किया, गोठान घोटाला किया, महादेव ऐप घोटाला किया। और जब मैं वहां पर गया तो मैंने एक ऐप लॉन्च की थी, भूपे करो, यानी कि भूपेश बघेल को पेमेंट करो और काम करवाओ, भूपे करो। आज मैंने तो नहीं कहा, वो महादेव ऐप का जो मालिक है उसी ने कहा कि 500 करोड़ रुपए का लेन देन हुआ। अब क्या इस पे कार्रवाई ना हो? क्या 19 तरह के पेपर लीक अगर राजस्थान में हुए तो क्या वहां के युवाओं को न्याय ना मिले? अगर मुख्यमंत्री के कार्यालय में करोड़ों रुपए नकद पकड़े जाएं, सोना पकड़ा जाए, तो क्या उसके ऊपर कार्रवाई ना करे, आंखें बंद कर ले? अगर भारत को आगे बढ़ना है तो ईमानदारी की लानी ही पड़ेगी, सरकारों की जवाबदेही लानी पड़ेगी। और मुझे प्रसन्नता इस बात की है कि हमारी सरकार ने पारदर्शिता भी लाए और जवाबदेही भी तय की है।
अभी सर मैं हेमंत सोरेन का संबोधन देख रहा था जो अरेस्ट हुए, उन्होंने कहा कि लोकतंत्र का काला अध्याय, पहली बार विधानसभा से किसी की गिरफ्तारी हुई है। उनकी गिरफ्तारी में राजभवन का भी हाथ है। अनुराग जी,
देखिए, जो भी उल्टा चोर कोतवाल को डाले डांटे, यही लगता है यहां तो।
एक नहीं कई प्लॉटों पर कब्जे, खदाने अपने नाम पर, कई हजार करोड़ का घोटाला उनका। और शिबू सोरेन जी के समय देखेंगे कोयला घोटाला, तो उनकी भी ऐसी गिरफ्तारी हुई थी, वो भी पैदल रोड से ही गए थे, पता नहीं कितने सौ किलोमीटर गए थे, दस दिन गायब रहे।
दस दिन गायब रहे थे।
अब ये भी चौदह सौ किलोमीटर तीन दिन गायब ही रहे। तो क्या देश को ऐसे लोग चाहिए? हमने कहीं रोका नहीं, बयान दिया उन्होंने, भाषण दिया, वोट भी देंगे, जो उनका अधिकार है वो उनको मिल रहा है, लेकिन अगर भ्रष्टाचार किया तो उसके खिलाफ उनको जवाब देना ही पड़ेगा। आज नहीं तो कल उनको भी वहीं जाना होगा जहां पर उनका असली स्थान है।
एक और सवाल अनुराग जी, मैं कहीं इंटरव्यू सुन रहा था, आपने बताया था money heist आपको ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सीरीज बहुत अच्छी लगी थी। आपका एक ट्वीट भी मैंने पढ़ा, आपने कहा कि भाई जब हमारे पास खुद की money heist है तो हमको वो देखने की क्या जरूरत है। तो money heist के कौन से मतलब कैरेक्टर्स को आप इंडी के नेताओं से जोड़ सकते हैं? professor कौन, berlin कौन, tokyo कौन, कुछ अगर?
अब मुझे कम से कम इस काम पे तो मत लगाइए, माना मैं आई मंत्री हूं, इस काम पे तो मत लगाओ। लोगों को सिर्फ इतना जानने का अधिकार जरूर है, ये इनकी गाड़ी कमाई का पैसा है जो ईमानदारी के साथ टैक्स देता है देश के विकास के लिए।
जी।
आज उसका अधिकार है कि वो जवाब मांगे कि उसका पैसा कहां खर्च हुआ। तो मैं उनके सामने जवाब देने के लिए तैयार हूं कि आपने मोदी सरकार के समय टैक्स ज्यादा दिया, डायरेक्ट टैक्स ज्यादा दिया, तीन गुना ज्यादा हुआ हमारा अगर आप देखोगे। लेकिन आज उनको इस बात की प्रसन्नता होगी कि उनका एक एक रुपया जो टैक्स दिया है उससे 25 करोड़ गरीब गरीबी रेखा से बाहर आए हैं। ये आपकी ईमानदारी की कमाई से, ईमानदारी की सरकार ने काम किया है। चार करोड़ पक्के मकान, जो गरीब गर्मी की लू में और सर्दी की कड़ाके की ठंड में मर जाता था, आज चार करोड़ गरीबों को पक्के मकान मिले।
जी।
दो करोड़ और मिलने वाले हैं। बारह करोड़ शौचालय बने, तेरह करोड़ घरों को नल से जल मिला, पानी अब घड़े पर नहीं लाना पड़ता है, और दस करोड़ गैस के सिलेंडर मिले मुफ्त में, चूल्हा भी मिला। साठ करोड़ लोगों को पांच लाख का इलाज मिला। अब मेरी आशा वर्कर, आंगनवाड़ी वर्कर और हेल्पर्स को भी करोड़ों को और मुफ्त में पांच लाख का इलाज मिलेगा। अस्सी करोड़ गरीबों को मुफ्त में अनाज मिला, दो सौ करोड़ भारतीयों को मुफ्त में वैक्सीन मिली। और यही नहीं, हमारे खिलाड़ियों को पहले से ज्यादा पैसा मिला और अब हमारे खिलाड़ियों ने एक या दस नहीं, सीधे एक सौ सात मेडल एशियन गेम्स में जीते, जो आज तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है।
जी।
और पैरा एशियन गेम्स में एक सौ ग्यारह मेडल जीते।
2024 में 400 पार, मतलब जो गारंटी हैट्रिक की प्राइम मिनिस्टर की तरफ से दी गई है, ये करिश्मा हो पाएगा? करिश्मा आप लोग कर पाएंगे या आखिरी बार चौरासी में हुआ था 400 पार? अनुराग जी।
हमने 2014 में कहा था कि एक तरफ देश बेचने वाली कांग्रेस है, दूसरी तरफ ईमानदार चाय बेचने वाले मोदी जी हैं। जनता चुन ले कौन चाहिए। उन्होंने एक अमीर भ्रष्टाचारी देश बेचने वाली कांग्रेस को नकारा, ईमानदार चाय बेचने वाले मोदी जी को चुना था। आज देश बहुत विकास किया है। आज देश से बाहर भी कोई जाता है तो उसको गर्व महसूस होता है जब लोग कहते हैं भारत से आए हो, तो भारत का नाम मान सम्मान से लिया जाता है। अगर हमें भारत को और ऊंचाइयों पर पहुंचाना है और मान सम्मान बढ़ाना है, वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों को एक सशक्त सुंदर विकसित भारत देना है, तो 400 पार करके दिखाना है।
जी। मंदिर निर्माण से ये 400 पार की राह थोड़ी आसान हुई?
मंदिर निर्माण वन ऑफ द वर्क है। जैसे मैंने कहा विकास भी विरासत भी, ये हमारा संकल्प था जो हमें पूरा करना ही था। अभी बहुत कुछ करना है। अगर मैं युवाओं की ओर देखूं तो मैं भारत के युवाओं की तरफ देखता हूं तो दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी को देखता हूं जो टेक्नोलॉजी का उपयोग भी करते हैं। जब मैं वित्त राज्य मंत्री बना, मैंने ये बात पहले भी कई बार कही, तो मोदी जी ने बुलाकर कहा कि हमें स्टार्टअप्स में युवाओं की मदद करनी है ताकि उनके हुनर को हम शिखर तक ले जाने का काम करें। हमने केवल पॉलिसी में बदलाव किया था, कुछ मदद की थी।
जी।
और ये भारत के युवाओं की ताकत मोदी जी कब जानते थे, देखिए कुछ सौ स्टार्टअप्स थी, आज भारत स्टार्टअप इकोसिस्टम में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश बन गया है। एक लाख से ज्यादा स्टार्टअप्स हो गए। ये भारत के युवाओं की उपलब्धि है, ये भारत के युवाओं की उपलब्धि है। इसीलिए एक लाख करोड़ रुपए का बजट रिसर्च एंड इनोवेशन के लिए इस बार रखा है। अब भारत का मैन्युफैक्चरिंग को बल मिले तो एक करोड़ घरों के ऊपर मेक इन इंडिया ही रूफटॉप सोलर प्लांट लगेंगे। 300 यूनिट बिजली आपको मुफ्त में मिलेगी, अठारह हजार रुपये आपकी साल की आमदन होगी।
सोलर पैनल
ऐसे ही दो करोड़ पक्के मकान मिलेंगे तो उससे भी रोजगार मिलेंगे। इन्वेस्टमेंट आपकी और आए एफडीआई बढ़े, उसके लिए और रणनीति तैयार की गई है। तो हर क्षेत्र के लिए कुछ ना कुछ किया गया। साथ ही साथ पिछले साल 10 लाख करोड़ का अगर कैपेक्स था तो इस साल ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपया आज तक का सबसे बड़ा बजट में प्रावधान आधारभूत ढांचे के लिए किया है। तीन रेल कॉरिडोर बनने वाली हैं। आपके अगर एक्सपोर्ट का माल है तो पोर्ट तक ले जाने के लिए कम समय लगे उसके लिए है। आपका माइंस मिनरल्स मान लो स्टील सीमेंट कोयला इसको ढुलाई करनी तो उसके लिए है। तीसरा पैसेंजर्स के लिए जहां पर आपको चालीस हजार बोगीज को भी आधुनिक और आरामदायक बनाया जाएगा, वंदे भारत की तर्ज पर बनाया जाएगा।
जी।
ये सब भविष्य को ध्यान में रखते हुए विकसित भारत बनाने की दिशा में इस बजट को दिया गया है।
नहीं, मैं बार बार राम मंदिर का जिक्र इसलिए कर रहा था क्योंकि बार बार ये परसेप्शन बना दी जाती है कि सत्रह करोड़ मुसलमानों का भरोसा आप लोगों पर से उठ गया है, बकौल ओवैसी, ये मैं नहीं कह रहा हूं। ऑपोजिशन पार्टीज भी कहती है कि मुसलमानों का भरोसा उठ गया है। राम मंदिर के बाद अब काशी की भी बात की जा रही है, काशी का मामला कोर्ट में है, फिर आगे मथुरा की भी बात की जा रही है।
देखिए, अगर सोशल वेलफेयर स्कीम्स जो हम चला रहे हैं वो सेकुलरिज्म का सबसे बड़ा उदाहरण है। ये सामाजिक न्याय के जो कार्यक्रम है ये धर्मनिरपेक्षता का सबसे बड़ा उदाहरण है, क्योंकि जो मैंने गिनाया पक्के मकान, शौचालय, रसोई गैस का सिलेंडर, पानी का कनेक्शन, मुफ्त में दवाई, मुफ्त में अनाज, इसमें किसी की जाति, धर्म, संप्रदाय कुछ नहीं पूछा।
जी।
जिसका हक था उसको हक और न्याय देने का काम मोदी सरकार ने किया है। और जब राम मंदिर भी बना, प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ, उस दिन गुरुद्वारों के बाहर भी, मस्जिद के बाहर, चर्च के बाहर भी भंडारे लगे थे। तो देश के गांव-गांव के हर मंदिर में भंडारे लगे थे, लोग हलवे बांट रहे थे, कहीं मिठाई बांट रहे थे, कहीं कुछ कर रहा था, भजन कीर्तन चल रहा था। देश को और एकजुट करने का काम किया है तो राम नाम पे भी होने का काम हुआ है।
एक आखिरी सवाल आपसे अनुराग जी, यूट्यूब चैनल्स पर डिजिटल स्ट्राइक की बहुत बात की जाती है, खासकर आपके कार्यकाल में यूट्यूब चैनल्स पर डिजिटल स्ट्राइक बहुत ज्यादा हुई है, क्या रीजन है उसके पीछे, क्यों की जा रही है, और ये क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर कोई अटैक की तरह देखना चाहिए, नहीं देखना चाहिए?
देखिए, एक बात तो मैं बिल्कुल स्पष्ट कर दूं, अगर डिजिटल चैनल सबसे ज्यादा कभी बढ़े तो हमारे इन दस वर्षों में बढ़े। और अभिव्यक्ति की आजादी के लिए हम पहले दिन से, जब से हम विपक्ष में थे, कांग्रेस ने देश में इमरजेंसी लगाई, उसके खिलाफ हमारी पार्टी लड़ी, हमारे नेता जेल गए, लाल कृष्ण आडवाणी जी से लेके नरेंद्र मोदी जी तक जेल में गए।
जी।
वही आडवाणी जी जो जेल इमरजेंसी में भी गए, राम मंदिर में भी उनको बहुत कुछ मुकदमा वर्षों तक झेलना पड़ा। आज हमारे प्रिय आडवाणी जी को भारत रत्न देने का काम भी नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है।
जी।
लेकिन मैं फिर वापस आपका डिजिटल चैनल पे जाऊंगा, जो अच्छा काम कर रहा है, जो गांव की खबर को भी राष्ट्रीय खबर बनाने का काम कर रहा है, इससे बड़ा काम कब हुआ?
जी जी।
डिजिटल चैनल के माध्यम से हुआ है। लेकिन अगर कोई देश में हिंसा फैलाने का काम, देश तोड़ने का काम करता है, तो नियमों अनुसार वो चैनल, अगर प्लेटफॉर्म यूट्यूब का है, कोई और प्लेटफॉर्म है, तो स्वयं उसके खिलाफ कार्रवाई भी करता है, कोई कंप्लेंट करता है तो कार्रवाई होती है।
आखिरी एक और सवाल, इतने काम हुए, इतना विकास हुआ, नीतीश जी को वापस लेने की क्या जरूरत थी?
देखिए, बिहार को अगर बचाना है और आगे बढ़ाना है तो कम से कम जंगल राज लालू जी और तेजस्वी जी से बचाना है। 2020 में भी जब विधानसभा का चुनाव हुआ तो एनडीए को वोट मिला, भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू को। हमारी सीटें ज्यादा थी, उसके बावजूद नीतीश जी को हमने मुख्यमंत्री बनाया।
सीएम
हमने गठबंधन धर्म ईमानदारी के साथ निभाया।
जी।
बीच में नीतीश जी अगर जेडीयू के साथ चले गए तो उन्होंने वो भी अपना अनुभव देखा, उनको लगा बिहार लुट जाएगा, बिहार में हालात खराब हो गए, इसलिए दुखी होकर उनसे भी और गठबंधन में जो उनके साथ हुआ वो तो वही बयान कर सकते हैं, दोनों से ही जो उनका अनुभव हुआ उसको सीखकर वो वापस आए हैं, बिहार के हित में आए हैं, देश के हित में आए हैं। हमने 2019 में इकट्ठे मिलकर 40 में से उनचालीस सीटें जीती थी, अब की बार 40 की 40 सीटें जीतकर दिखाएंगे।
एक आखिरी सवाल, ऐसे ही अगर अनुभूति उद्धव ठाकरे जी को होती है कि उन्होंने गलत किया, तो उनके लिए भी क्या दरवाजे खुले हैं नीतीश जी की तरह?
देखिए, राजनीति में दरवाजे खुले ही रहते हैं, डिपेंड करता है कि मुद्दे क्या हैं, और राष्ट्र हित से बड़ा हित आपके लिए कुछ नहीं। अगर बिहार का हित उसमें सुधर रहा था, राष्ट्र हित में वो कदम लिया जा सकता था तो लेना ही चाहिए था।
जी।
और भूला भटका कभी वापस आना चाहे तो अगर आप देखिए जो हथियार भी उठाते हैं, मान लीजिए किसी ने आतंकवाद का, अलगाववाद का रास्ता उठाया, सरकारें मौका देती हैं हथियार छोड़ने का और मेन स्ट्रीम में वापस आने का। लोकतंत्र की यही सबसे बड़ी खासियत है।
जी। तो उद्धव जी के लिए दरवाजे खुले हैं।
नहीं, मैं कहता हूं लोकतंत्र की यही सबसे बड़ी ताकत है कि दरवाजे खुले रहते हैं हर किसी के लिए, अलगाववादी, आतंकवादी से लेके यहां तक, और फूलन देवी से लेके आपके पास कई उदाहरण ऐसे होंगे जो देश में ऐसा हुआ है।
जी। जी। 400 पार, आखिरी सवाल।
क्या भाई, क्या लगता है आपको, मन पक्का है ना?